नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के सात जिलों के मॉडल कॉलेजों में नए सत्र से होगी पढ़ाई। Jharkhand के सात जिलों में मॉडल कॉलेजों में 2022-23 के नए शैक्षणिक सत्र से पढ़ाई शुरू हो जाएगी। इन मॉडल कॉलेजों का नया भवन तैयार हो गया है। इन्हीं नए भवन में पढ़ाई होगी। वहीं पांच विधानसभा क्षेत्र में डिग्री महाविद्यालयों के भी भवन बनकर तैयार हो गए हैं। अगले शैक्षणिक सत्र में इनमें पढ़ाई होने लगेगी। उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है। बता दें, चतरा, गिरिडीह, गोड्डा, सरायकेला, खरसावां, देवघर, dumka और लातेहार के मॉडल कॉलेजों में भवन बनकर तैयार हो गए हैं। इनमें पढ़ाई शुरू हो सकेगी। वहीं पलामू में मॉडल कॉलेजों के भवन निर्माण का काम बानवे फीसदी, कोडरमा में तिरासी फीसदी और पाकुड़ में अट्ठासी फीसदी पूरा हो चुका है, जबकि गुमला, साहेबगंज और गढ़वा में भवन निर्माण का काम चल रहा है। वहीं 28 विधानसभा क्षेत्रों के डिग्री महाविद्यालयों में पाँच कॉलेजों का भी भवन बनकर तैयार है। यहाँ भी पढ़ाई शुरू हो सकेगी। Jharkhand में लू चलेगी, मौसम विभाग ने जारी की चेतावनी। Jharkhand में गर्मी धीरे धीरे परवान चढ़ने लगा है। मौसम विभाग ने राज्य के कई जिलों में लू चलने की संभावना व्यक्त की है। लू चलने से आपको परेशानी हो सकती है, इसलिए संभल कर रहे। बता दें, रविवार को डाल्टनगंज और गोड्डा का अधिकतम तापमान 40.7 डिग्री सेल्सियस रहा। वहीं राजधानी Ranchi का 36 डिग्री सेल्सियस रहा है। मौसम विभाग ने सोमवार को राज्य के चार जिलों में लू चलने की चेतावनी दी है। इसके तहत गढ़वा, पलामू, चतरा और लातेहार जिले में लू चलने की चेतावनी दी गई है। इस दौरान न्यूनतम तापमान भी इक्कीस से बाईस डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना जताई है। रन फॉर खतियान, बोकारो से धनबाद तक दौड़े मूलवासी। Jharkhand भाषा संघर्ष समिति के तत्वावधान में रविवार को रन फॉर खतियान का आयोजन किया गया है। बोकारो के नया मोड़ से धनबाद के रणधीर वर्मा चौक तक लगभग 60 किलोमीटर तक झारखंडी अपनी मांगों के समर्थन में दौड़े। बता दें, सुबह छः बजे बोकारो के नया मोड़ से दौड़ शुरू हुई। इसमें लगभग 500 से अधिक युवाओं ने हिस्सा लिया। 100 से अधिक लोग पेट्रोलिंग व्यवस्था पर रहे। इस दौरान जगह जगह दौड़ में शामिल युवाओं के स्वागत व सेवा को लेकर स्थानीय लोगों ने शिविर लगाया। इसमें पानी, गुड़, इलेक्ट्रोल पाउडर आदि का वितरण किया गया। साथ ही दौड़ में शामिल लोगों की देखरेख को लेकर समिति की ओर से एम्बुलेंस व्यवस्था भी थी। बता दें, समिति के निमाई महतो ने कहा कि 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति, नियोजन नीति, विस्थापित नीति, उद्योग नीति लागू करने को लेकर आंदोलन जारी रहेगा।
Jharkhand के तीन जिलों में माहौल बिगाड़ने की कोशिश। Jharkhand के तीन जिलों कोडरमा, गोड्डा और हजारीबाग में माहौल बिगाड़ने की कोशिश हुई। इस दौरान जमकर पत्थरबाजी भी हुई। पुलिसकर्मियों के साथ कई लोग घायल भी हो गए। हालांकि पुलिस ने समय रहते मोर्चा संभाल लिया, जिसके कारण बड़ी घटना टल गई है। बता दें, डोमचांच थाना क्षेत्र अंतर्गत चैतरियाडीह पंचायत के ग्राम बंगाई में शनिवार शाम पाँच बजे दो पक्षों में विवाद हो गया। दोनों पक्षों में मारपीट शुरू हो गई। एक पक्ष के लोग ने डोमचांच थाना पहुंचकर शिकायत भी दी। नक्सली भीखन गांझू पर 26 मामले दर्ज, 22 लाख की राशि बरामद। Ranchi पुलिस ने पिछले दिनों नक्सली संगठन टीएसपीसी के जोनल कमांडर और 10 लाख का इनामी नक्सली भीखन गांझू उर्फ दीपक गांझू उर्फ नेताजी की गिरफ्तारी के पास पुलिस ने कई खुलासे किए हैं। इस दौरान नक्सली भीखन गांझू के साथ पुलिस ने उनके सहयोगी राहुल कुमार मुंडा को सदर थाना क्षेत्र के डेला टोली से गिरफ्तार किया था। वहीं लेवी के 12 लाख से अधिक रुपए समेत कई सामान भी बरामद किए हैं। Ranchi के हॉस्टल में तोड़फोड़ का मामला, पांच गिरफ्तार। Jharkhand की राजधानी Ranchi के हरमू स्थित नवीन सरना कॉलेज हॉस्टल में घुसकर तोड़फोड़ करने और स्टूडेंट से मारपीट करने के मामले में पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया है। वहीं अन्य आरोपियों की गिरफ्तारी के प्रयास लगातार जारी है। इस मामले में सुखदेव नगर थाना की पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया। Ranchi के कांके थाना स्थित टेंडर निवासी निरंजन उरांव, पिता स्वर्गीय गोयद उरांव गिरफ्तार हैं। झारखंड पंचायत चुनाव तारीखों की घोषणा जल्द। Jharkhand में जल्द ही पंचायत चुनाव की घोषणा कर दी जाएगी। संभावना जताई जा रही है कि विधानसभा का बजट सत्र 25 मार्च तक है। इसके बाद कभी भी पंचायत चुनाव की तारीखों की घोषणा की जा सकती है। Jharkhand के पंचायती राज मंत्री आलमगीर आलम के अनुसार पंचायत चुनाव से एक महीने पहले तारीखों की घोषणा कर दी जाएगी। चुनाव की तैयारियां पूरी कर ली गई है। इतना ही नहीं, चुनाव आयोग द्वारा कर्मचारियों को प्रशिक्षण दिया जा चुका है। Jharkhand विधानसभा का बजट सत्र 25 मार्च तक है। इसके बाद कभी भी पंचायत चुनाव की तारीखों की घोषणा की जा सकती है। जमीन विवाद मामले में लोहरदगा में नाबालिग समेत दो की हत्या। लोहरदगा जिला अंतर्गत किस्को थाना क्षेत्र के भूसाड़ में जमीन विवाद को लेकर दो लोगों की हत्या हुई है। वहीं एक महिला गंभीर रूप से घायल हो गई। घायल महिला को इलाज के लिए सदर अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टर संजय प्रसाद द्वारा घायल महिला के बेहतर इलाज के लिए Ranchi के रिम्स रेफर कर दिया गया। बता दें, घायल महिला की पहचान राजन टोपो की 24 वर्षीय पत्नी संगीता देवी के रूप में हुई है। वहीं इस घटना में राजन टोपो और लक्षु उरांव की चार वर्षीय बेटी रोशनी उरांव की मौत हो गई।
ओझा गुनी के आरोप में अपहरण कर हत्या मामले का लातेहार पुलिस ने किया खुलासा। लातेहार जिला अंतर्गत सदर थाना क्षेत्र के डाटम गांव निवासी टोक नारायण सिंह की ओझा गुनी के आरोप में अपहरण कर हत्या करने के मामले में पुलिस ने खुलासा किया है। इस हत्याकांड में शामिल नौ आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। इस बात की जानकारी एसडीपीओ संतोष मिश्रा ने दी है। एसडीपीओ श्री मिश्रा ने बताया कि मृतक टोक नारायण सिंह की पुत्रवधू सरोज देवी ने अपने ससुर की गुमशुदगी की रिपोर्ट सदर थाना में दर्ज कराई थी। अनुसंधान के क्रम में पता चला कि टोक नारायण सिंह पर गांव के ही कुछ लोग अक्सर ओझा गुनी का आरोप लगाते हैं। इसी आरोप में 26 फरवरी को टोक नारायण सिंह के कुरियाम कलाग्राम से घर लौटने के क्रम में मुकेश कुमार सिंह और दिलीप कुमार सिंह ने उनका अपहरण कर लिया था। Jharkhand में कोरोना के एक भी नए केस नहीं मिले हैं, जबकि छह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या एक है। भारत में 614 नए केस मिले हैं, जबकि 900 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या सैंतीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस है। पंजाब रेजिमेंट सेंटर में प्रशिक्षु जवानों ने ली शपथ। Jharkhand के रामगढ़ जिले में पंजाब रेजिमेंट सेंटर रामगढ़ के किला हरी ड्रीट स्क्वायर में वाइन एस 170 कोर्स के प्रशिक्षु एक सौ इक्यासी रंग रूटों के लिए कसम परेड का आयोजन किया गया। कसम परेड के मुख्य अतिथि पंजाब रेजिमेंट सेंटर के कार्यवाहक कमांडेंट कर्नल तरुण सती थे। अपने संबोधन में उन्होंने युवा सैनिकों को राष्ट्र की सेवा के लिए खुद को समर्पित करने के लिए प्रेरित किया। इस दौरान सेवा काल में आने वाली चुनौतियों से जवानों को अवगत कराया। इस मौके पर प्रशिक्षण के दौरान सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले जवानों को सम्मानित किया गया। Jharkhand के शहरों की सूरत बदलने जा रही Hemant सरकार। प्रदेश में शहरी परिवहन को दुरुस्त करने के उद्देश्य से राज्य सरकार एक साथ कई परियोजनाओं पर काम कर रही है। पीसीसी रोड के अलावा ब्लैक टॉप सड़कें और पुलियों के निर्माण का लक्ष्य तो रखा ही गया है। प्रमुख सड़कों पर स्ट्रीट लाइट का प्रबंधन करने के लिए सरकार ने फंड का प्राविधान किया है। बता दें, अभी तक की तैयारियों के अनुसार एक सौ पचासी किलोमीटर पीसीसी सड़कें बनेंगी, वहीं 15 किलोमीटर ब्लैक टॉप सड़कें बन रही है। इसके अलावा 100 पुलियों के निर्माण भी शहरी क्षेत्रों में करने की योजना है। Jharkhand में 34 लाख घरों तक नल से पेयजल पहुंचाएगी सरकार। वर्ष 2024 तक Jharkhand की ग्रामीण आबादी के प्रत्येक घर तक कम से कम एक नल जल कनेक्शन पहुंचाने का लक्ष्य साधने में जुटी राज्य सरकार अगले वित्तीय वर्ष जल जीवन मिशन पर विशेष जोर देगी। बता दें, वित्तीय वर्ष 2022-23 में 34 लाख घरों तक टैप वाटर से पानी पहुंचाने का लक्ष्य साधा गया है। वर्तमान में ग्यारह पॉइंट तीन तीन लाख परिवारों तक टैप वाटर की पहुंच संभव हो सकी है। जाहिर है, अगले वित्तीय वर्ष 22 लाख से अधिक परिवारों तक पहुंचाने का लक्ष्य पेयजल एवं स्वच्छता विभाग ने तय किया है।
झामुमो की केंद्रीय कमेटी के पदाधिकारियों की घोषणा जल्द। राज्य में सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा की केंद्रीय कमेटी के पदाधिकारियों के नाम की घोषणा जल्द होगी। विधानसभा के बजट सत्र की समाप्ति के बाद इसका ऐलान होने की संभावना है। बता दें, नवंबर में पार्टी के केंद्रीय महाधिवेशन के बाद से इसकी प्रक्रिया चल रही थी। संभावित पदाधिकारियों की सूची झामुमो के अध्यक्ष शिबू सोरेन और कार्यकारी अध्यक्ष Hemant सोरेन की स्वीकृति के लिए भेजी गई है। महाअधिवेशन में दोनों का चयन सर्वसम्मति से हुआ था और उन्हें केंद्रीय कमेटी के सदस्यों और पदाधिकारियों के नाम की घोषणा के लिए अधिकृत किया गया था। किशोरी के साथ सामूहिक दुष्कर्म मामले में फास्ट ट्रैक में हो सुनवाई। रामगढ़ शहर के गोपी धर्मशाला में रविवार को आदिवासी छात्र संघ एवं सरना प्रार्थना सभा की संयुक्त बैठक आयोजित की गई। बैठक में सर्वप्रथम सभी ने रजरप्पा प्रोजेक्ट में बीते दिनों एक आदिवासी बालिका के साथ सामूहिक दुष्कर्म घटना की कड़े शब्दों में निंदा करते हुए जिला प्रशासन एवं स्थानीय प्रशासन से जांच पड़ताल करके फास्ट ट्रैक कोर्ट के माध्यम से सभी आरोपितों को फांसी की सजा दिए जाने की मांग की। कहा कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो आदिवासी छात्र संघ आंदोलन करने के लिए बाध्य होगा। इधर बैठक में यह भी सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया कि 24 अप्रैल 2022 को सरहुल मिलन समारोह सह शोभा यात्रा धूमधाम से निकाली जाएगी। नौकरी से बर्खास्त होंगे जमशेदपुर सिविल सर्जन। बिना सरकार को सूचना दिए विधानसभा चुनाव लड़ने वाले जमशेदपुर के civil surgeon doctor Arvind Kumar Lal बर्खास्त किए जाएंगे। झारखंड लोक सेवा आयोग ने इस पर अपनी सहमति प्रदान कर दी है। बता दें, आयोग के सचिव हिमांशु मोहन ने इसे लेकर स्वास्थ्य विभाग को पत्र भेज दिया है। आयोग की आंतरिक अनुशंसा समिति ने अपने परामर्श में जमशेदपुर के सिविल सर्जन को तत्काल बर्खास्त करने को कहा है। अब बर्खास्तगी पर कैबिनेट की स्वीकृति दी जाएगी। Ranchi रेल मंडल में सिर्फ 10 मिनट में होगी पूरे ट्रेन की सफाई। अब Ranchi रेल मंडल से खुलने वाली ट्रेनों की साफ सफाई कम समय के अंदर और बेहतर ढंग से हो सकेगी, यानी विलंब से पहुंचने वाली ट्रेन की भी साफ सफाई अच्छे ढंग से और समय पर हो सकेगी। इससे यात्रियों को काफ़ी सहूलियत होगी और साफ सफाई संबंधित शिकायतों में कमी भी आएगी। इसकी वजह मार्च माह के अंतिम सप्ताह में हटिया यार्ड में शुरू होने वाले ऑटोमेटिक कोच वॉशिंग प्लांट है। बता दें, अत्याधुनिक उपकरणों से लैस प्लांट सिर्फ 10 मिनट में पूरे ट्रेन की सफाई कर सकता है। पारंपरिक रीति रिवाज के साथ मनेगी सरहुल पूजा। सरहुल पूजा की तैयारी को लेकर रविवार को केंद्रीय सरना संघर्ष समिति की बैठक हुई। आयोजन मिसिर गोंदा सरना स्थल डैम पार्क में हुई। अध्यक्षता समिति के प्रदेश अध्यक्ष शिवा कच्छप ने की। उन्होंने कहा कि सरहुल पूजा पारंपरिक रीति व धूमधाम से होगी। उन्होंने सरना धर्मावलंबी से अपने घरों में सरना झंडा लगाने की अपील की। साथ ही ढोल नगाड़ा मंदिर के साथ ही जुलूस में शामिल होंगे।
तीन दिनों के सड़क दुर्घटना और मारपीट में घायल एक सौ बानवे लोग पहुंचे रिम्स। होली के दौरान तीन दिनों में सड़क हादसे और मारपीट में घायल एक सौ बानवे लोग रिम्स पहुंचे। पंद्रह से अधिक ऐसे लोग रिम्स लाए गए जिनकी यहां आने से पहले ही सांस रुक चुकी थी। ऐसे लोगों को रिम्स के पंजीयन रजिस्टर में दर्ज नहीं किया जाता है। इसके अलावा बीस लोगों की मौत इलाज के दौरान हो गई। तीन दिन में रिम्स में तैंतालीस बॉडी का पोस्टमार्टम हुआ। इसमें इक्कीस सौ रविवार के थे। सीबीएसई ने बारहवीं टर्म वन का परिणाम किया घोषित। सीबीएसई ने दसवीं के टर्म वन के बाद शनिवार को बारहवीं बोर्ड का परिणाम घोषित कर दिया है। सीबीएसई ने दसवीं की तरह ही बारहवीं का रिजल्ट भी वेबसाइट पर नहीं दिया है। स्कोर कार्ड सीधे छात्रों के लिए उपलब्ध नहीं कराए गए हैं। बता दें, बोर्ड ने स्कूलों को टर्म वन के लिए थ्योरी मार्क्स भेजे हैं, जो प्राचार्य या शिक्षक अपनी लॉगिन आईडी से देख सकते हैं। सीबीएसई के राज्य संयोजक सह डीपीएस Ranchi के प्राचार्य डॉक्टर राम सिंह के अनुसार बारहवीं टर्म वन की परीक्षा में Ranchi जोन से करीब ग्यारह हज़ार आठ सौ विद्यार्थी शामिल हुए थे। गढ़वा में डीजे लगे पिकअप वैन ने आधा दर्जन को रौंदा, दो की मौत, चार घायल। Jharkhand के गढ़वा में नगर उटारी थाना क्षेत्र के गारबांध गांव में होली की खुशियां उस वक्त मातम में बदल गई जब डीजे लदे एक पिकअप वैन ने नाच गा रहे आधा दर्जन लोगों को कुचल दिया। इस हादसे में दो महिलाओं की मौत हो गई जबकि चार अन्य घायल हैं। हादसे के बारे में बताया जाता है कि शुक्रवार को होली के रंग में पूरा गांव रंगा हुआ था। शाम करीब पाँच बजे गांव के लोग पिकअप वैन में लदे डीजे की धुन पर थिरक रहे थे। उसी दौरान पिकअप वैन के चालक का पैर ब्रेक से हट गया और एक्सीलेटर दब गया। अचानक हुए इस घटनाक्रम में वैन ने बेकाबू होकर आगे खड़ी महिलाओं को चपेट में ले लिया। हादसे के बाद चालक वाहन छोड़कर फरार हो गया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.